Asslam۔o۔Alaikum everyone, I hope आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आज मैं बना रही हूँ अपने किचन में pop corn. Pop corn बहुत ही मज़ेदार होते हैं और बनाने में बहुत इजी हैं। 3 से 4 मिनट के अंदर ही बन जाते हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कैसे बनाते हैं। यहाँ पे मैं दो तरीक़ों से बना रही हूँ, पैन में भी और Microwave में भी। तो यहाँ पे मैंने कॉर्न्स याद रहे, हमने यहाँ पे सिंपल कॉर्न्स नहीं लेने, हमने हार्ड वाले कॉर्न्स लेने हैं। ये शेप में थोड़े से लंबे होते हैं नॉर्मल कॉर्न की निस्बतन। नॉर्मल कॉर्न जो होते हैं वो गोल में होते हैं और ये लंबाई में होते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक बाउल में 3 tblspn oil डाल दिया है। ऑयल डालने के बाद मैं इसमें 3 tblspn corns डालूंगी और नमक डालूंगी इसके बाद हस्बे ज़रूरत। आप चाहें तो नमक डालें और चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन नमक का टेस्ट अच्छा आता है नमक से। तो यहाँ पे मैंने 3 tblspn corns भी डाल दी हैं। मैं अच्छे से इनको मिक्स करूँगी। ये कॉर्न्स बनाना बहुत ही आसान, बहुत ही ईजी है। जब भी आपको भूख लगे, आपका जब दिल करे, आप फ़ौरन से इनको बनाएं। झटपट बनने वाली रेसिपी है ये, बच्चे बड़ों सबको बहुत पसंद होती है। नमक और ऑयल मैंने यहाँ पे मिक्स कर दिया है। अब मैं इसको प्लास्टिक शीट से रैप करूँगी। रैप करने के बाद मैं इसको फोर्क या नाइफ़ की मदद से पॉपअप कर दूंगी इस पे, ताकि इस पर सुराख कर दूंगी ताकि इसमें स्टीम जमा ना हो। इस तरह से करके 4-5 हम सुराख कर देंगे। पॉपकॉर्न्स को मैं 3 मिनट के लिए Microwave में रख रही हूँ। यहाँ पे मैंने 3 मिनट Microwave का टाइम सेट कर दिया है। 1 मिनट के अंदर हमारे पॉपकॉर्न्स जो हैं वो बनना स्टार्ट हो जाएंगे। आप देख सकते हैं बन चुके हैं। मैं इनको Microwave से निकाल रही हूँ और इसके ऊपर से शीट उतार रही हूँ। आप देख सकते हैं कितने अच्छे फूले हैं ये। टाइम भी हमारा ज़्यादा नहीं लगा। देख सकते हैं कितने मज़ेदार लग रहे हैं देखने में भी और खाने में भी। ये इतने ही मज़ेदार होते हैं, गरम गरम खाएं। तो अब मैं आपको पतीले में बना के दिखाती हूँ पैन में। दूसरा तरीका हमारा पैन में बनाने का है। तो दूसरे मेथड में भी मैंने इसी तरह से 3 स्पून कॉर्न्स डाला है, 3 स्पून मैंने ऑयल डाला है और मैंने इस पर नमक डाल दिया है। यहाँ पे कॉर्न्स को मैंने पैन में डाल दिया है। शुरू में हम अपने फ्लेम को हाई रखेंगे, मीडियम टू हाई रखेंगे। जब हमारा पैन गर्म हो जाएगा तो फिर हम मीडियम टू लो कर देंगे फ्लेम को। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे कॉर्न्स फूलना शुरू हो गए हैं। इसी तरह से सारे फूल लेंगे तो उसके बाद हम इसको बंद कर देंगे। इस मेथड में भी हमारे तकरीबन 4 से 5 मिनट ही लगते हैं। आप देख सकते हैं पॉपकॉर्न्स हमारे कितने अच्छे से फूल रहे हैं।
और जब ये फूलना शुरू होते हैं तो उनकी आवाज़ आती है। जब इनकी आवाज़ बंद हो जाए तो समझें कि ये फूल चुके हैं सब। तो इनकी आवाज़ बंद हो चुकी है। मैं चेक करती हूँ, मैं इनको बॉल में निकालती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो मज़ेदार pop corn हमारे रेडी हैं। मैं उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर पसंद आती तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में मैंने बेल के नोटिफिकेशन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल जाया करे। मिलती हूँ मैं आपसे अगले एक नई वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।